नमस्कार दर्शकों, लीजिए एक बार फिर हम हाजिर हैं आपसे जुड़े मुद्दों के साथ आपके अपने कार्यक्रम HUM AAP AUR KANOON में। साथियों, एक मुद्दा जो हम सबसे सरोकार रखता है, चाहे वो महिला हो या पुरुष, अमीर हो या गरीब, हर वर्ग के, हर तबके के लोग, बल्कि पूरे देश के लोग, हर विश्व के लोगों में इस बात का ये छाया हुआ है कि पर्यावरण प्रदूषण जो है वो एक गंभीर समस्या बन के पैदा हो रहा है। और अंतर्राष्ट्रीय जगत में इस बात की बहुत चिंता है कि पर्यावरण प्रदूषण को हम कैसे रोकें। इसी बात की गंभीरता को समझते हुए भारत सरकार ने 2 अक्टूबर से पर्यावरण प्रदूषण को रोकने के लिए और इसके संरक्षण के लिए सिंगल यूज प्लास्टिक, इसके खिलाफ एक बड़ा अभियान छेड़ा था। तो साथियों, आज के कार्यक्रम में हम इसी विषय पर चर्चा करेंगे कि सिंगल यूज प्लास्टिक ये क्या है और इससे पर्यावरण को क्या-क्या नुकसान हो सकता है। साथ ही हम चर्चा करेंगे कि पर्यावरण संरक्षण की दिशा में हम क्या कदम उठा सकते हैं, इसके लिए कानून में कौन-कौन से प्रावधान हैं और साथ ही इसके प्रदूषण को रोकने के लिए हम कौन-कौन से कदम उठा सकते हैं। तो साथियों, अगर आपके पास इन विषयों से संबंधित अपने कोई भी सवाल हैं, कोई भी जवाब है, कोई भी जिज्ञासा है, तो आपको पता है कि आपको क्या करना है। आपको उठाना है अपना फोन और डायल करना है हमें इस नंबर पर एक आठ शून्य शून्य दो तीन तीन नौ चार एक आठ। नंबर एक बार फिर से सुन लीजिए, एक आठ शून्य शून्य दो तीन तीन नौ चार एक आठ। और साथियों, सिंगल यूज प्लास्टिक के बारे में हमको ज़्यादा विस्तार से जानकारी देने के लिए और साथ ही पर्यावरण संरक्षण और प्रदूषण के बारे में और ज़्यादा विस्तार से बताने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में आए हैं एक बहुत ही खास मेहमान। तो आइए सबसे पहले आपकी मुलाकात उनसे करवाते हैं। आप हैं माननीय न्यायिक मजिस्ट्रेट श्री ईशान व्यास जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में। माननीय महोदय, किसी भी शत्रु को पहचानने से पहले, उसके ऊपर एक्शन लेने से पहले ये बहुत जानना ज़रूरी है कि वो शत्रु है क्या। तो मैं अगर शुरुआत करूं कार्यक्रम की, तो सिंगल यूज़ प्लास्टिक जो है, जो कि हमारा शत्रु है, ये क्या है, इससे हमारे दर्शक क्या समझें?
जी, बहुत अच्छी बात आपने उठाई है Monika ji. Single use plastics ये आजकल हम सभी लोग अमूमन सुन रहे हैं।
जी, बिल्कुल।
तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि सिंगल यूज़ प्लास्टिक हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में आने वाली, चाहे वो पानी की बॉटल हो या बिस्किट के पैकेट पे प्लास्टिक्स हों या फिर किसी भी तरह की पॉलीथीन की पैकिंग हो, तो ये तमाम चीज़ सिंगल यूज़ प्लास्टिक के श्रेणी में आती है।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
हम देखते हैं कि पार्टियां होती हैं, शादी पार्टीज़ में हम देखते हैं कि प्लेट्स यूज़ होती हैं और उसमें भी कहीं ना कहीं किसी न किसी तरीके से प्लास्टिक का जो है इन्वॉल्वमेंट इस्तेमाल किया जाता है।
बिल्कुल। इस्तेमाल किया जाता है।
तो ये तमाम चीज़ें सिंगल यूज़ प्लास्टिक्स में आती हैं जो आ, हर वर्ग के व्यक्ति द्वारा रोज़मर्रा के जीवन में उपयोग में लाई जा रही हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। मतलब हम लोग घिरे हुए हैं, जो ये सिंगल यूज़ प्लास्टिक है इससे घिरे हुए हैं, जो कि हम एक बार उपयोग करके जो कचरे में डाल देते हैं।
जी। जी। जी।
तो ये सिंगल यूज़ प्लास्टिक जो है ये किस तरीके से हमारे जो पर्यावरण है आसपास का, इसको किस तरीके से ये खतरा पहुंचा सकता है, नुकसान पहुंचा सकता है?
जी, इसका जो सीधा-सीधा खतरा हम सभी को पता है और हम सभी को दिख रहा है कि ये डिग्रेडेबल नहीं है, ये रिसाइकलेबल नहीं है। तो हम जैसे ही सिंगल यूज़ प्लास्टिक की कोई सी भी चीज़ इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो पानी की बोतल हो या फिर प्लास्टिक का कप हो या फिर प्लास्टिक की ट्रेज़ हो, प्लेट्स हों या किसी भी तरह की पॉलीथीन्स हो, तो वो जो है ज़मीन में जाती है और वो रिसाइकल नहीं हो सकती।
अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। बिल्कुल।
तो कहीं ना कहीं मिट्टी का कटाव और उसके तमाम दुष्प्रभाव हमें देखने को मिलते हैं, जो आगे चलकर बहुत सारी समस्याएं वातावरण में, एनवायरनमेंट में पैदा करते हैं।
हाँ, हाँ, हाँ। अच्छा, तो मतलब एक बार जो अगर हमने एक प्लास्टिक जो इस्तेमाल करके एक बार वो फेंक दिया तो ये तो एक कचरे का जो ढेर है वो बहुत बड़ा जमा हो जाएगा सिंगल यूज़ प्लास्टिक का अगर हम इस्तेमाल करें तो।
जी। जी। जी, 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 जी।
जी, एक दर्शक हमारे साथ जुड़ना चाह रहे हैं माननीय महोदय, आइए सबसे पहले उनका सवाल जानते हैं। हेलो।
हेलो जी नमस्कार मैम।
जी नमस्कार, अपना नाम बताइए।
मैं गोविंद मानेश्वर, ग्राम कन्या दमोह, जिला बालाघाट से बोल रहा हूँ मैम।
जी।
जी गोविंद जी, कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है आपका। पूछिए क्या सवाल है आपका?
सवाल यह है मैम कि जैसे प्लास्टिक यूज़ करते हैं तो यूज़ करने वाले ज़्यादा दोषी होते हैं कि जो बेचने वाले हैं ज़्यादा इसमें दोषी हो सकते हैं?
कितना अच्छा सवाल इन्होंने उठाया है कि जो उपभोक्ता है वो ज़्यादा दोषी है या जो बेच रहा है वो ज़्यादा दोषी है।
जी। ये गोविंद जी ने सवाल तो काफ़ी अच्छा उठाया है, पर वक्त ही आ गया है और समय ये हमें अपने आप से पूछने का है, बजाय किसी पर दोषारोपण करने के।
जी। बिल्कुल। जी, जी।
क्योंकि जो बेच रहा है और जो इस्तेमाल कर रहा है वो दोनों तमाम मतलब समान रूप से सिंगल यूज़ प्लास्टिक को बढ़ावा दे रहा है।
हम्म, हम्म। जी।
तो हमें खुद जागृत होना पड़ेगा और हमें खुद जागरूक होना पड़ेगा कि हम किस तरीके से अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में सिंगल यूज़ प्लास्टिक का कोई सब्सटीट्यूट हम ढूंढ पाएँ।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
जैसे मान लीजिए कि मैं सब्जी लेने जा रहा हूँ और अगर मैं घर से एक थैला लेके जाता हूँ तो वो शायद कहीं ना कहीं दो पॉलीथिन जो मैं वहाँ से लेके आने वाला था उसे वो रोकता है।
हम्म। बिल्कुल। जी।
तो बिल्कुल, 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 बिल्कुल।
जो हम पुराने ज़माने में किया करते थे कि थैला लेके घर से निकलते थे। जी।
तो ये एक सब्जी का उदाहरण हुआ। चाहे हम दूसरी चीज़ों की बात करें, हम हम प्ले, प्लेट्स यूज़ कर रहे हैं, हम कप्स यूज़ कर रहे हैं, तो हम प्लास्टिक के कप के बजाय हम पेपर कप्स यूज़ कर सकते हैं, जो आसानी से रिसाइकल हो सके, जो बायोडिग्रेडेबल हो।
जी। हाँ, हाँ। बिल्कुल। जी, जी।
तो उससे वातावरण पे, क्योंकि पर्यावरण संरक्षण जो है वो हमारी, आपकी, हम सभी की एक सामूहिक जिम्मेदारी है, मेरा ऐसा मानना है।
सभी की ज़िम्मेदारी है। जी। बिल्कुल, बिल्कुल। जी, तो गोविंद जी आपको मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा कि ये पर्यावरण संरक्षण जो है ये सबकी ज़िम्मेदारी है और शुरुआत मेरे ख्याल से अपने से करें तो बेहतर होगा।
जी।
माननीय महोदय, जैसा कि हमारे जो दर्शक थे वो बोल रहे थे कि उपभोक्ता ज़्यादा जिम्मेदार है या जो बेचने वाला है वो ज़्यादा जिम्मेदार है, तो ये जो जागरूकता है अपने अंदर, जैसे कि आपने अभी बात कही कि जागरूकता अपने अंदर से जो आनी चाहिए, ये कैसे लाई जाए?
हम्म, हम्म। देखिए, ये इस जागरूकता के लिए तमाम कार्यक्रम अभी चल रहे हैं। हम विधिक सेवा प्राधिकरण की बात करें, राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण जिसका दफ्तर बिलासपुर में है, और यहाँ अमूमन जितने भी ज़िले हैं हमारे छत्तीसगढ़ राज्य में, वहाँ जिला न्यायालय परिसर में जिला विधिक सेवा प्राधिकरण के दफ्तर हैं।
बिल्कुल। हाँ, हाँ। जी।
तो उस उसके तहत हम लोग एक अभियान भी चला रहे हैं। हम लोगों में एक जागरूकता लाना चाह रहे हैं कि किस तरीके से प्लास्टिक की बजाय हम किसी और चीज़ का इस्तेमाल करें जिससे प्लास्टिक की खपत जो है वो कम हो और पर्यावरण पे उसका कम से कम असर हो।
अच्छा। हाँ, हाँ। जी, जी। हम्म, हम्म। अच्छा।
तो आ, ऐसे जागरूकता जो कार्यक्रम हैं उनके माध्यम से कहीं ना कहीं देर सवेर जो है एक एक मुझे ही, जैसे मैं अपनी ही बात करूं, मैं कहीं और ना जाऊं, तो मुझे ही कहीं ना कहीं एक एहसास होता है इसके बारे में सोच के, इसके बारे में सुन के, इसके बारे में पढ़ के कि एक थैली की बजाय मैं अपने घर से बना हुआ झोला या एक जूट का या एक कपड़े का झोला लेके मैं बाज़ार में जाऊं और अपनी वस्तुएं जो भी आवश्यक है उसमें लेके आ जाऊं।
हाँ, हाँ। बिल्कुल। जी। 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 बिल्कुल। जी, जी, जी।
तो धीरे धीरे मुझे लगता है कि ये वापस से हम उस और बढ़ रहे हैं। जी।
जी, जी, जहाँ पे भी कि प्लास्टिक की जो थैलियों का उपयोग है वो कम करना शुरू हो जाएगा।
हाँ, हाँ। जी, जी, जी।
अभी आपने महोदय बात की विधिक सेवा प्राधिकरण की कि कैसे वो लोगों को जो कानूनी सहायता है वो तो उपलब्ध कराता ही है, जो हमारे कमज़ोर वर्ग के लोग हैं, जो गरीब तबके के लोग हैं, उनको वो निःशुल्क कानूनी सहायता तो उपलब्ध कराता ही है।
जी, जी।
साथ में साथियों विधिक सेवा प्राधिकरण जो है वो लोगों में पर्यावरण के प्रति एक जागरूकता फैलाने का भी कितना अच्छा काम कर रहा है, ये जान के बहुत खुशी हुई।
जी, बिल्कुल। जी।
तो इसी बात पर मैं आगे बढ़ना चाहूँगी कि अगर कोई व्यक्ति पर्यावरण का हनन होते देखता है या वो ये देख रहा है कि पर्यावरण को किसी भी रूप में नुकसान पहुंच रहा है, तो उसको सबसे पहले क्या करना चाहिए, वो कहाँ जा सकता है?
जी, काफ़ी पर्यावरण मंडल जो हैं वो विभिन्न प्रांतों में उस उनका गठन हुआ है, पर्यावरण विभाग हैं, वहाँ पे वो जा सकते हैं।
जी।
और नगर निगम नगर निगम की बहुत सारी जो इकाइयाँ होती हैं वहाँ भी जा सकते हैं तमाम जगह पे।
जी।
पर जहाँ तक विधिक सेवा प्राधिकरण की बात करूँ तो विधिक सेवा प्राधिकरण एक ऐसा प्राधिकरण है जो लोगों के अधिकारों और कर्तव्यों दोनों को उनको वो बराबर उनके प्रति उनका ध्यान रखा जाता है।
बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म। जी।
तो आप जो है जिला विधिक सेवा प्राधिकरण में आ सकते हैं।
अच्छा।
और आपको ऐसा लगता है कि आपके आसपास ऐसी कोई चीज़ हो रही है जिससे पर्यावरण का हनन हो रहा है या ऐसी कोई भी गतिविधि हो रही है और आप चाहते हैं और आप आपको उसका हल नहीं मिल पा रहा है, जैसे छोटी सी ही कोई बात है आपको उसका हल नहीं मिल पा रहा है, तो आप हमारे टोल फ्री नंबर पर भी फ़ोन कर सकते हैं।
हाँ, हाँ। जी। हाँ, हाँ। जी।
तो राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण का एक टोल फ्री नंबर है one five one double zero zero, इस पर बात हो सकती है।
जी। जी।
और कार्यक्रम में हम आपको आगे बताएंगे कि हमारे यहाँ के क्या और कितने नंबर है और किस तरह के कार्यक्रम हम लोग यहाँ चला रहे हैं ताकि हमारे प्रांत के लोगों को जो है वो सही और सक्षम कानूनी मदद मिल सके।
जी, आप कार्यक्रम की शुरुआत में एक हमसे चर्चा कर रहे थे और आपने नाम लिया था न्याय संगवारी का, तो इसके बारे में हम जानना चाहेंगे कि न्याय संगवारी ये बड़ा प्यारा सा जो शब्द है, इसके क्या मायने हैं?
जी। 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 जी, न्याय संगवारी एक एक हमारा जो आउटरीच प्रोग्राम है जिसे हम कह सकते हैं, हम लोगों तक पहुंचना चाह रहे हैं और इसका एक नंबर है जो मैं आपको बताना चाहूँगा सभी लोगों को कि nine three four double zero six two three three, इस पे आप जो है फ़ोन कर सकते हैं और आपकी तमाम बातें, चाहे आप, आप अपनी भाषा में अपनी बात रख सकते हैं।
हम्म हम्म। जी। जी जी जी।
और वो हम चाहते हैं कि जैसे हमारा राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण का एक मोनो है कि अकेले नहीं हैं आप, नालसा है साथ आपके।
अरे वाह! जी। अरे वाह!
तो न्याय संगवारी जो है वो तमाम लोगों के साथ है। उनको अगर उनके किसी भी विधिक अधिकार या कर्तव्य की जानकारी उनको अगर जाननी हो या ऐसा कुछ पता करना हो तो उस पर फ़ोन करें और बेझिझक वहाँ अपने सवाल रखें और उनको तमाम हल जो है हम देते हैं वहाँ पे।
जी। आपने एक बहुत ही सुंदर बात कही महोदय कि न्याय संगवारी जो है वो आपके साथ है, आप अकेले नहीं हैं और अगर आपको अपनी कोई भी बात आगे रखनी है, सामने पहुंचानी है विधिक सेवा प्राधिकरण में, तो आप न्याय संगवारी की भी मदद ले सकते हैं। और इसके लिए मैं नंबर एक बार फिर से दोहराना चाहूँगी, nine three four zero zero six two double three one. Number एक बार फिर से सुन लीजिए, नौ तीन चार शून्य शून्य छः दो तीन तीन एक। महोदय, इसी सुंदर बात के साथ कार्यक्रम में आगे बढ़ते हैं और लेते हैं इन दर्शक का सवाल। हेलो। हेलो।
जी नमस्कार।
जी नमस्कार, अपना नाम बताइए। हेलो।
हेलो।
जी अपना नाम बताइए।
मेरा नाम टीकम सिंह है।
जी टीकम से पूछिए, क्या सवाल है आपका? कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है, अपना सवाल बताइए। टीकम सिंह जी, एक मैं आपसे अनुरोध करना चाहूँगी कि अगर आपके पास टीवी चल रहा है तो उसका वॉल्यूम जो है वो बिल्कुल कम कर दीजिए, जिससे आप हमारी आवाज़ अच्छे से सुन सकें।
जी सर।
जी।
जी। मैं ये देखिए आ रहे मैं ये पूछ रहा हूँ कि ये उद्योग से धुआँ निकलते हैं उससे कचरा निकलते हैं।
जी आप जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
इनके लिए क्या कोई प्रावधान है या नहीं?
जो फैक्ट्री से धुआं निकलता है।
जी।
जी, जो फैक्ट्री से जो वायु प्रदूषण होता है और जो कचरा निकलता है, तो इसके लिए क्या प्रावधान है?
शायद जी। हम्म। इसके लिए काफ़ी प्रावधान जो हैं वो कानून में बनाए गए हैं, चाहे वो भारतीय दंड संहिता में भी इन्वायरमेंट से लेकर कानून है और जो फैक्ट्रीज़ हैं, जो उद्योग हैं जिनसे धुआँ निकलता है, उनके एक मानक तय किए जाते हैं, उनका एक एनवायरमेंटल क्लियरेंस होता है और वो उन तमाम चीज़ों से वो निकल कर वहाँ पे उनको जो अनुमति है वो दी जाती है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म
तो इस तरह के रूल्स जो हैं वो केंद्र और राज्य सरकार समय समय पर बनाती हैं और उनके अधीन रहते हुए फिर इनका संचालन किया जाता है जो फैक्ट्रीज़ हैं।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। जी जी।
और अगर इनसे भी किसी को कोई समस्याएं हैं तो वो शासन तक अपनी बात रख सकता है, विधिक सेवा प्राधिकरण तक भी अपनी बात रख सकता है।
अच्छा, क्योंकि ये जो फैक्ट्री से जो धुआँ निकलता है, इससे सेहत पर मेरे ख़्याल से बहुत बुरा असर पड़ता होगा।
तो जी। जी।
अ, कई लोगों को साँस की बीमारी हो जाती है और काफ़ी सेहत संबंधी परेशानियाँ आ सकती हैं।
जी। जी।
तो अगर उनको कुछ इससे समस्या हो रही है, तो वो विधिक सेवा प्राधिकरण में जाके अपनी बात रख सकते हैं।
हाँ, तो वहाँ वहाँ वो पूरा अपनी बात जो है वो रख सकते हैं, उनकी क्या समस्याएँ हैं और जो भी उसका न्याय संगत और विधि संगत उसका जो समाधान होता है, वो बिल्कुल आप वहाँ पे आके अगर अपनी बात रहेंगे तो होता है।
हाँ, हाँ। हुँ, हुँ, हुँ। जी, तो दर्शकों अ, विधिक सेवा प्राधिकरण जो है वो आपकी मदद के लिए हमेशा हाज़िर है। अगर आपको पर्यावरण संबंधी भी कोई परेशानी है तो आप अपनी बात विधिक सेवा प्राधिकरण के द्वारा अ, पहुँचा सकते हैं और आपकी शिकायत पर ज़रूर गौर किया जाएगा। महोदय, हम बात कर रहे थे कि जो पर्यावरण से जो नुकसान होता है, सिंगल यूज़ प्लास्टिक से जो नुकसान होता है, वो बहुत ही भीषण है और अब पूरी दुनिया का दुनिया का जो ध्यान है वो इस तरफ आकर्षित हो रहा है। अ, लाखों जो समुद्री जीव-जंतु हैं वो इसकी वजह से मैंने कहीं पे पढ़ा था कि जो 11 लाख जीव-जंतु हैं समुद्र में, वो प्लास्टिक खा के और अ, मर जाते हैं, उनका नुकसान हो जाता है।
जी। जी।
तो ऐसे कौन-कौन से नुकसान हैं जो कि पूरी दुनिया झेल रही है सिंगल यूज़ प्लास्टिक के उपयोग से?
जी, आप आप समुद्री जीव-जंतुओं की बात कर रही हैं, मैं आपको बताना चाहूँगा कि 25,000 मीट्रिक टन के आसपास प्लास्टिक हम लोग रोज़ यहाँ इस्तेमाल कर रहे हैं, ऐसे आंकड़े हैं उसके।
ओह! जी, जी।
और ना सिर्फ़ जीव-जंतुओं को, अभी हाल ही में मैं अभी कुछ देख रहा था तो मुझे पता चला कि हम मानव के रूप में भी कहीं कहीं न कहीं हमारे शरीर में प्लास्टिक जो है, उसका हम हम उसका ग्रहण कर रहे हैं, वो कहीं न कहीं अंदर जा रहा है।
हुँ, हुँ। अच्छा।
तो इस तरह के भी रिसर्चेज़ सामने आई हैं, तो सिर्फ़ जीव-जंतुओं की बात नहीं करें हम आ, मतलब आदमी इंसान की भी बात करें, मानव की बात करें, तो वहाँ पे भी कहीं न कहीं प्लास्टिक जो है, उसे हम हम लोगों के अंदर भी वो जाता जा रहा है।
जी, जी। मतलब वो जो समस्या है वो बाहर नहीं रह गई है, वो हमारे अंदर ही जी, जी।
जी। हमारे अंदर आ गई है। तो उस समस्या का निदान जो है, वो ये है कि अब अब समय आ गया है कि हम स्वाध्याय करें, हम हम अपने आप को उस चीज़ के बारे में स्वयं से जागरूक रखें कि किस तरीके से हम प्लास्टिक का उपयोग अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में छोटा व्यक्ति, बड़ा व्यक्ति, कोई भी है, किसी भी उम्र का व्यक्ति कम कर सकता है।
हाँ, हाँ। जी। हाँ, हाँ।
तो ये सतत चिंतन अगर मुझे लगता है हम लोग सभी लोग करेंगे, एक जागरूक नागरिक होने के कारण और हमारी जो ज़िम्मेदारी है और हमारी ज़िम्मेदारी संविधान के प्रति जो है, अनुच्छेद 48 ए में भी बात की है हमने, हमारे संविधान ने पर्यावरण संरक्षण की, उसे बचाने की।
हाँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। बिल्कुल।
तो ये हमारी नैतिक ज़िम्मेदारी तो है ही, हमारे मौलिक कर्तव्य भी हैं और हमारी संवैधानिक ज़िम्मेदारी भी है हम सभी नागरिकों की कि हम जो हैं एक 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 सतत चिंतन इस बात का रखें कि रोज़मर्रा के जीवन में हम कैसे प्लास्टिक के उपयोग को कम करें और उसका जो है एक दूसरा सब्स्टिट्यूट हम ढूंढें और उस तरीके से फिर हम अगर आगे बढ़ेंगे तो मुझे लगता है कि अगर हम ही अभी से ऐसी कोशिश करेंगे तो आने वाले समय में हमें बहुत सफलता मिलेगी कि हम प्लास्टिक के उपयोग को कम कर पाएँ।
बिल्कुल। हुँ, हुँ। जी। हाँ, हाँ। हुँ, हुँ, हुँ। बदलाव की शुरुआत मेरे ख़्याल से खुद से ही होती है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
जी, इसी बात के साथ आइए जानते हैं इन दर्शक का सवाल। हेलो।
हेलो।
हाँ हेलो।
जी, अपना नाम बताइए।
हाँ मैडम मैं साहिब सुबह मौबिया बोल रहा हूँ बालोद जिला से।
हम्म हम्म। शुभम जी पूछिए, कार्यक्रम में स्वागत है आपका, क्या सवाल है?
मैडम जी मेरा प्रश्न ये है जैसे सिंगल यूज़ प्लास्टिक बंद करने के लिए गवर्नमेंट बोल रहा है गवर्नमेंट प्लास्टिक में बैन लगा हुआ है उसके बावजूद भी सभी राज्य में जो कंपनियाँ जो है कंपनियों को बंद नहीं करा पा रहे हो।
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
जब वो कंपनियाँ बंद नहीं हो पा रहा है तो सिंगल यूज़ प्लास्टिक तो चलता रहेगा मैडम। इसके लिए आम जनता चाहे तो भी सिंगल यूज़ प्लास्टिक बंद नहीं कर सकता।
हम्म हम्म।
भाई जब कंपनी से प्लास्टिक निकलेगा नहीं तो कहाँ से बंद होगा ये बताइए।
हम्म हम्म। जी आइए।
और एक बात और जानना चाहता हूँ मैडम और सब गवर्नमेंट इसके लिए अगर ध्यान नहीं दे रहा है मान लो कंपनी बंद करने के लिए तो सुप्रीम को मतलब कोर्ट को चाहिए कि वो सख्त सख्त आदेश दे गवर्नमेंट को और कंपनी बंद करवाए।
जी जी जी। हम्म हम्म हम्म।
सबसे पहले कंपनी बंद करवाए।
जी शुभम जी।
कंपनी बंद होगा तो जितना आम जनता जो उपभोक्ता है वो प्लास्टिक यूज़ करना टोटल बंद कर देगा।
हाँ हाँ। जी शुभम जी, आपने एक बहुत ही विचारणीय प्रश्न उठाया है और जी जी बिल्कुल, और आपकी इस जो एक सचेतता को देखते हुए बड़ी खुशी हो रही है कि ये जानना चाह रहे हैं कि अगर कंपनियाँ जिसमें कि
नहीं ये निरंतर ऐसे चलता रहेगा मैडम ये। धन्यवाद।
जी।
समझ लीजिए कि नूडल्स आ रहे हैं, बिस्किट आ रहे हैं, दाल चावल भी आजकल प्लास्टिक पे मिलने लगे हैं, हर तरह मतलब जैसा कि मैंने पहले कहा था कि हम लोग घिरे हुए हैं प्लास्टिक से, तो अगर कंपनियाँ यूज़ करना बंद नहीं करती हैं प्लास्टिक को, तो ये जो single plastic single use plastic है, इससे मुक्ति हमको कैसे मिलेगी?
जी। जी, ब, अ, सही बात है आपका। उनका सवाल अ, मैंने एक अलग तरीके से भी समझा है। इसका पहला जवाब देता हूँ जो आपने पूछा।
जी। जी।
तो उसके बारे में ना सिर्फ हम लोग मतलब एज ए सिटीज़न तो हम कर ही रहे हैं, पर और भी चीज़ें हैं उनको भी जागृत किया जा रहा है और ऑल्टरनेटिव्स ढूंढे जा रहे हैं कि क्या है मतलब क्या पेपर पैकेट्स में कोई चीज़ मिल सकती है, क्या हम चीज़ों को कागज़ में बांध के दे सकते हैं उन वस्तुओं को जिनको आज हम प्लास्टिक में दे रहे हैं।
बिल्कुल। हम्म हम्म। हाँ हाँ। हम्म हम्म।
और जहाँ तक उनकी बात है कि जैसा सवाल किया दर्शक ने कि वहाँ से बंद नहीं होगा तो यहाँ से कैसे उसका जो है, तो इसका जवाब एक इकोनॉमिक्स में है, डिमांड सप्लाई है।
बिल्कुल।
अगर हम अपनी रोज़मर्रा के जीवन में उसको इस्तेमाल करना बंद कर देंगे, जितनी उसकी डिमांड घटती जाएगी उतनी ही उसकी सप्लाई भी फिर रुकती जाएगी।
जी जी। हाँ। बिल्कुल बिल्कुल।
तो एज ए सिटीज़न अगर हम ही उसे यूज़ करना धीरे धीरे कम करते हैं तो आप देखेंगे कि हमारे आसपास से एक समय के बाद प्लास्टिक धीरे धीरे दूर होता जाएगा और पर्यावरण धीरे धीरे करीब होता जाएगा।
हाँ। जी। इसीलिए मेरे ख्याल से भारत सरकार ने इस पे कोई कानून ना बनाकर तुरंत और एक जन जागरूकता अभियान से शुरुआत की है कि पहले जनता को जागरूक तो किया जाए कि सिंगल यूज़ प्लास्टिक जो है वो कितना खतरनाक है।
जी बिल्कुल, जन जागरूकता अभियान से शुरुआत की है और तमाम प्रांतों में और केंद्र सरकार और तमाम राज्य सरकार इसके लिए वो हैं।
हम्म हम्म।
विधिक सेवा प्राधिकरण जो है वो बिल्कुल प्रतिबद्ध है इस चीज़ के लिए, एनवायरनमेंट को बचाने के लिए, पर्यावरण के संरक्षण के लिए विधिक सेवा प्राधिकरण इसमें आगे आ रहे हैं और लोगों को जागरूक कर रहे हैं कि किस तरीके से वो प्लास्टिक के अलावा कुछ दूसरी कागज़ का या कपड़ों का इस्तेमाल करें।
जी। जी। हम्म हम्म।
तो क्योंकि हम देखते हैं कि रोज़मर्रा के जीवन में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल अगर किसी चीज़ का हो रहा है तो गांव, शहरों, कस्बों में तो थैली जो आप कहते हैं, प्लास्टिक की जो थैली आती है, जो पन्नी बोला जाता है, तो उसको हम इस्तेमाल करते हैं।
हाँ, हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल। जी, जिसको आम भाषा में पन्नी बोला जाता है। जी। जी।
तो उसका जैसे जैसे हम एक ऑल्टरनेटिव ला रहे हैं, हम कपड़े का इस्तेमाल करेंगे, उसकी जगह हम कागज़ का इस्तेमाल करेंगे, तो आ, आप देखेंगे कि बदलाव जो है धीरे धीरे आएगा।
जी। हाँ। और कई जगह महोदय मैंने देखा है कि जो ग्राहक होते हैं, जो दुकानदार होते हैं वो थैला देने में उतना हिचकिचाते हैं, लेकिन जो ग्राहक होते हैं वो डिमांड करते हैं कि नहीं भाई हमको तो थैली चाहिए चाहिए, हम ऐसे हाथ में कैसे ले जाएंगे या हम तो थैला लेके नहीं आए हैं।
जी। जी। जी।
तो मेरे ख्याल से ये हमको अपनी आदत में शुमार करना होगा कि थैले लेके निकलिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
और ये गौरव की बात है। मुझे लगता है कि पर्यावरण संरक्षण हम सबकी उतनी ज़िम्मेदारी है, इसलिए हमारे लिए गौरव की बात है कि हम प्लास्टिक के बजाय किसी कागज़ की या कपड़े की या जूट की हम थैली का इस्तेमाल करके लेके आएँ।
जी।
और जहाँ तक बात है तो अभी पिछले हाल ही में देखने में आया है, आप भी आपने भी पढ़ा होगा कि आ, बहुत सारे दफ्तर हैं जहाँ पर आ, उन्होंने प्लास्टिक के बजाय चाय जो प्लास्टिक के कप्स में आ रही थी या पानी जो प्लास्टिक की बॉटल्स में आ रहे थे, उनके उनका ऑल्टरनेटिव्स उन्होंने ढूंढने हैं।
हम्म, हम्म। जी। बिल्कुल। हाँ, हाँ।
पेपर कप्स में चाय वहाँ डिस्ट्रीब्यूट हो रही हैं।
जी।
तो दफ्तरों में भी, चाहे वो शासकीय हों, गैर शासकीय हों, तमाम दफ्तरों में इस तरह की शुरुआत की गई है।
हाँ, हाँ। हम्म। जी।
तो जैसे जैसे जागरूकता इसके बारे में बढ़ेगी, वैसे वैसे हम स्वयं जैसे जैसे इसके बारे में जागरूक होंगे, मुझे लगता है कि इन तमाम सवालों के जवाब हमारे आसपास ही हैं, इनके लिए हमें ज़्यादा दूर नहीं जाना है।
जी।
और अगर ऐसा कोई सवाल है आपका जिसका जवाब आपको नहीं मिल रहा है, तो न्याय संगवारी आपके साथ है, विधिक सेवा प्राधिकरण आपके साथ है, राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण बिलासपुर के दिशा निर्देश हमको इसमें रहते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल। जी। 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 बिल्कुल।
तो आप जिला विधिक सेवा प्राधिकरण आ सकते हैं। और जिला विधिक सेवा प्राधिकरण की एक बात बताता बताना चाहूँगा कि अमूमन जितने भी जिला न्यायालय परिसर हैं प्रांत में, वहाँ पे इनके दफ्तर हैं और बहुत सहजता से वहाँ पर कोई भी आ सकता है और अपनी बात रह सकता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और मैं विश्वास दिलाना चाहूँगा कि बहुत ही प्रतिबद्ध है विधिक सेवा प्राधिकरण उनकी समस्याओं को लेकर।
जी। जी, जी, जी। जी।
तो आप वहाँ आएँ, ये न्याय संगवारी जो आपके माध्यम से आज हम ये जागरूक, ये भी एक जागरूकता का कार्यक्रम हम कर रहे हैं कि सिंगल यूज़ प्लास्टिक संबंध करें और कोई भी समस्या हो तो न्याय संगवारी पे हम आ सकें, नालसा के टोल फ्री नंबर पर बात कर सकें।
बिल्कुल, बिल्कुल। जी, जी।
क्योंकि मैं फिर से कहूँगा कि अकेले नहीं हैं आप, नालसा है साथ आपके।
जी, देखिए कितनी अच्छी बात कही है। और मैं दर्शकों को एक बार फिर से बोलना चाहूँगी कि हमारे दर्शक जैसा कि उनके फ़ोन आ रहे हैं, इतने जागरूक हैं वो प्लास्टिक को लेकर और इसके दुष्प्रभावों को लेकर।
जी। जी।
तो मैं आपसे बोलना चाहूँगी कि आप अकेले नहीं हैं, न्याय संगवारी आपके साथ है और नंबर हम आपको एक बार फिर से देंगे जिसका कि नंबर है 9340062331। तो आप अकेले नहीं हैं, न्याय संगवारी आपके साथ है। और आइए एक बार फिर से जुड़ते हैं एक दर्शक से और जानते हैं उनका सवाल। हेलो। हेलो। हेलो।
हेलो नमस्कार मैडम.
जी, नमस्कार, कार्यक्रम में बहुत-बहुत स्वागत है।
Sir thank you ma'am.
क्या नाम है आपका?
Sir नमस्कार।
नमस्कार।
सर मेरा सवाल आपसे ये है कि क्या आप कानून में कोई ऐसा वो नहीं है कठोर कानून बनाया जाए जिससे लोग प्लास्टिक का यूज़ कम करें? और उसकी मतलब मैन्युफैक्चरिंग यूनिट ही बंद किया जाए कुछ इसके बारे में किया जा सकता है क्या गवर्नमेंट की तरफ़ से पहल? हालाँकि जागरूकता अभियान तो सर गवर्नमेंट बहुत चला रही है और लोग बहुत ज़्यादा जागरूक भी हुए हैं लेकिन कुछ कठोर कानून की भी ज़रूरत है इसके लिए।
हुँ, हुँ, हुँ। बिल्कुल।
तो इसके बारे में आपका क्या ख्याल है?
उसी दिशा में हम मेरे ख़्याल से आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन पहले जागरूकता लाने की ज़रूरत है। अर्चना जी जैसा जानना चाह रही थी।
हाँ, तो अ, जागरूकता से ही चीज़ों की शुरुआत होती है, उन्होंने बिल्कुल अ, सही फ़रमाया।
बिल्कुल।
तो हम जैसे-जैसे जागरूक होंगे और हमें अ, जैसे-जैसे हम जैसे-जैसे जागरूक होंगे हमें पता चलेगा कि हमारी ज़रूरत कितनी है, हमारी आवश्यकता कितनी है और हम गैर अ, ज़रूरतान सामान के लिए हम कितना प्लास्टिक का इस्तेमाल कर रहे थे।
जी। बिल्कुल। हाँ, हाँ।
तो उस तरीके से फिर आगे की क्रमबद्ध तरीके से चीज़ें होती हैं, तो क्रमबद्ध तरीके से चीज़ें होंगी, पर ज़िम्मेदारी फ़िलहाल हम सभी की है।
जी, जी। जी।
ना नागरिक के तौर पे हम सभी की ज़िम्मेदारी है कि हम अपने जीवन से, हम अपने से शुरुआत करें, हम अपने जीवन से प्लास्टिक के उपयोग को अ, रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कम से कम करें, तो शायद हम सभी के लिए बहुत अच्छा होगा।
बिल्कुल। जी। मेरे ख़्याल से हम लोग धीरे-धीरे जाग रहे हैं और प्लास्टिक के जो दुष्प्रभाव हैं, ख़ास करके सिंगल यूज़ प्लास्टिक के, उसके बारे में थोड़े जागरूक होने शुरू हुए हैं, जैसा कि हमारे दर्शकों के फ़ोन से पता चल रहा है।
जी। जी। जी, जी। जी, जी।
अ, महोदय दे बच्चे जो होते हैं वो हमारे देश का भविष्य होते हैं और कोई भी बदलाव की शुरुआत मेरे ख़्याल से सबसे अच्छा माध्यम जो है वो बच्चे होते हैं, क्योंकि बात को बहुत जल्दी वो समझते हैं।
हुँ। जी। जी।
तो बच्चों में और जो स्टूडेंट्स हैं, जो विद्यार्थी हैं, उनमें अगर जागरूकता लाई जाए तो मेरे ख़्याल से जो सिंगल यूज़ प्लास्टिक है और जो पर्यावरण को जो अ, नुकसान पहुँच रहा है, तो इसके बारे में काफ़ी हद तक जागरूकता फैलाई जा सकती है।
हुँ। हुँ, हुँ। जी।
आपका इस विषय पे क्या बोलना है?
नहीं, बिल्कुल आप अ, ने बहुत सही बात की क्योंकि अ अ, मैंने देखा कि बच्चे जो होते हैं वो बहुत ही जल्दी चीज़ों को लेते हैं और उन वो अ, अपनी अपनी आदत में शुमार कर लेते हैं उस चीज़ को।
जी, जी।
ऐसा ही हाल ही में एक उदाहरण अ, देखने को मिला, हम एक शिविर कर रहे थे, वहाँ पे अ, मेरी बात हुई तो आपने देखा होगा कि हम कोई कॉफ़ी पीते हैं या कोई अ, बहुत सारे अ, तरल पदार्थ हैं, जूस हैं, तो उसमें स्ट्रॉ का इस्तेमाल होता है।
बिल्कुल, बिल्कुल। जी, जी।
तो चाहे वो ग्लास काँच का हो, पर स्ट्रॉ जो है वो प्लास्टिक है और वो सिंगल यूज़ प्लास्टिक है।
हाँ, हाँ। प्लास्टिक का होगा, जी। बिल्कुल।
तो इस संबंध में मेरी बात हुई कि क्यों ना हम स्ट्रॉ को अगर जहाँ हमें इसका इस्तेमाल नहीं करना है, तो हम सीधे ले लें, तो उस स्ट्रॉ का इस्तेमाल कम होगा या हम उस स्ट्रॉ को अ, प्लास्टिक के बजाय पेपर से या किसी और उससे हम उसे वो करें।
हुँ, हुँ, हुँ। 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 हुँ, हुँ। जी, जी।
तो इ इस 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 बारे में, इस विषय में जब हम लोग बात कर रहे थे, तो तमाम बच्चों का उस पे ध्यान गया और काफ़ी लोगों ने उसके बारे में चर्चा की, तो मुझे लगता है कहीं न कहीं उनके उनने आत्मसात भी किया इस चीज़ को।
हाँ, हाँ। अच्छा, जी। जी, जी, जी।
तो बच्चों के माध्यम से उन्हें बताया गया कि सब्ज़ी लेने के लिए हम थैली का इस्तेमाल करने के बजाय हम कपड़े के बैग का इस्तेमाल कर सकते हैं।
जी।
तो शायद कहीं और से हमें इस बारे में जानकारी भी मिली कि वो घर पे आके भी इस तरीके की चीज़ों को बताते हैं, उनके पेरेंट्स को बताते हैं कि हम ये ऐसा करेंगे तो पर्यावरण के लिए अच्छा रहेगा।
बिल्कुल, बिल्कुल। जी, कहते हैं कि जो महिला होती है वो पूरे घर को शिक्षित करती है, तो यहाँ पर तो बच्चे जो होते हैं वो पूरे घर को शिक्षित करते हैं, ख़ास करके अगर इस टाइप की पर्यावरण संबंधी बातें हों तो।
तो जी। जी। बिल्कुल, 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 बिल्कुल। जी, जी, बिल्कुल।
अ, एक और दर्शक हमसे जुड़ना चाह रहे हैं, आइए जानते हैं उनका सवाल। हेलो। हेलो।
हेलो।
जी, कार्यक्रम में बहुत-बहुत स्वागत है, अपना नाम बताइए।
हाँ नमस्ते मैडम। जी डोमेश्वर साहू दो टोला दल्ली राजगढ़।
जी, जी, साहू जी पूछिए क्या सवाल है आपका?
जी ये अभी कचरा वचरा सार्वजनिक स्थल है या कहीं पिकनिक मनाए जाते हैं उसके बारे में कानून क्या बना रहे हैं?
आपकी आवाज़ हम तक बहुत क्लियरली नहीं आ रही है, एक बार फिर से आप अपना अगर प्रश्न दोहरा सकें तो बेहतर होगा।
शायद
साहू जी की आवाज़ जो थी वो स्पष्ट नहीं आ पा रही थी।
जी।
तो कचरा प्रबंधन को लेके ये कुछ बात करना चाह रहे थे कि अगर हम कचरा प्रबंधन के बारे में अगर कुछ कानून अगर हैं, अगर आप उसके बारे में हमारे दर्शकों को जानकारी दे पाएँ।
हुँ, हुँ। जी, इसके बारे में एक सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स जो हैं वो अ, बने हुए हैं।
हुँ, हुँ। जी।
तो उसके हिसाब से अ, तमाम लोग काम करते हैं जो जितने भी विभाग हैं शासन के और उन रूल्स के हिसाब से वो लोग चलते हैं और कचरा प्रबंधन उस हिसाब से किया जा रहा है, कहाँ पे किस तरीके का कचरा लेना है, कचरे को कहाँ पे डंप करना है और उसका कितना कम दुष्प्रभाव उस पर्टिकुलर लोकेलिटी पे होगा, उस वहाँ रहवासी क्षेत्र पे कितना होगा, वहाँ से नदी की दूरी कितनी होती है।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी, जी, जी। जी। हुँ, हुँ, हुँ। जी। जी, जी, जी।
तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जिन पे सतत प्रयास, सतत काम जो है वो चल रहा है और मतलब जितने भी विधिक सेवा प्राधिकरण के माध्यम से भी इन तमाम चीज़ों के बारे में बताया जाता है लोगों को कि आपके कर्तव्य क्या हैं।
जी, जी, जी। जी। जी, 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 जी। बिल्कुल।
हम अधिकारों की बात तो करते हैं पर हम कर्तव्यों की बात भी बताते हैं कि कर्तव्य क्या हैं आप पर्यावरण को लेके विशेषकर, चूँकि आज मसला हमारे सामने ये है, तो संवैधानिक कर्तव्य हमारे, नैतिक कर्तव्य हमारे और मौलिक कर्तव्य हमारे, इन तीनों को हम पर्यावरण के परिप्रेक्ष्य में भी जाकर लोग बिल्कुल।
जी। हाँ, हाँ। जी। बिल्कुल। पर्यावरण को लेकर एक बहुत बड़ा कर्तव्य है कि इसका संरक्षण करना वो हमारी सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी है।
जी, बिल्कुल ज़िम्मेदारी है।
महोदय, आपने इन इतने कम समय में इतने जो एक विराट विषय है इसके बारे में इतनी अच्छी जानकारी दी और वो भी इतने अच्छे तरीके से, सहज तरीके से, इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।
जी। जी।
तो दर्शकों, जैसा कि माननीय महोदय ने कहा कि जो पर्यावरण संरक्षण है वो हम सबकी जिम्मेदारी है और इसकी शुरुआत हमको खुद अपने अंदर से करनी है, अपने आप को जागरूक करना है, जिससे हम पर्यावरण को संरक्षण कर सकें और प्रदूषण को ज़्यादा से ज़्यादा रोक सकें। उम्मीद है कि हमारा आज का ये कार्यक्रम आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी के साथ हमको दीजिए इजाज़त। नमस्कार।